Hello everyone and welcome to ATP star Kota. This is Gitanjali. आज अपन देखने वाले हैं, जैसे कि आप लोगों के एग्जाम्स आने वाले हैं 27 फरवरी से, और उन एग्जाम्स के बीच में गैप भी, कई सारे एग्जाम्स में बहुत सारा गैप है, कई सारे में बहुत कम गैप है। तो इसी के लिए आपको एक प्रॉपर पूरा स्केड्यूल चाहिए होगा कि कब हम क्या करें, क्या चीज़ें जो हमें नहीं करनी है और क्या चीज़ें जिन पे हमें ध्यान देना है इन एग्जाम्स गेम के साथ में। तो अपन देखते हैं कि एग्जाम गैप्स में ऐसी क्या-क्या चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है और इसी के साथ में कितना कितना एग्जाम गैप्स आपको मिले हैं हर एक एग्जाम में। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं आपके फर्स्ट एग्जाम की, जो कि है 27 फरवरी को, और फर्स्ट एग्जाम है आपके इंग्लिश का। ठीक है, इस एग्जाम के लिए आप ऑब्वियसली बात है पहले से प्रिपेयर कर दोगे क्योंकि फर्स्ट एग्जाम है। सेकंड बात करते हैं फोर्थ मार्च को, जो कि है आपके साइंस का पेपर, और साइंस के पेपर में ऑलरेडी थ्री सब्जेक्ट्स होते हैं, फिजिक्स होता है, बायोलॉजी होती है, केमिस्ट्री होता है। तो वहां पर आपको जो टाइम है वो भी ज़्यादा चाहिए, और I think आपको यहाँ पर जो टाइम मिला है वो बिल्कुल सफिशिएंट मिला टाइम है। यहाँ पर आपको फोर डेज का टाइम मिला है, क्योंकि आपको पता है फरवरी में ट्वेंटी एट फरवरी तक ही होगा, फिर वन टू थ्री मतलब फोर डेज तो आपको मिल रहे हैं। इसके अलावा आप इस दिन एग्जाम देकर आ रहे हो तो इस दिन की जो इवनिंग है वो भी आपकी पूरी की पूरी बच रही है। अगर आप चाहो तो इवनिंग पर रेस्ट कर सकते हो, नेक्स्ट डे से भी पढ़ोगे तब भी काफी दिन आपके पास है प्रेपरेशन के लिए। नेक्स्ट अपन आते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम पे, जो कि है आपके संस्कृत का, जिसके लिए आपको मिला है सिक्स डे का गैप। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो फोर्थ से इलेवेंथ तक, इसका मतलब यहाँ पर आपको पूरे सिक्स डे का गैप मिला है। सिक्स डे के गैप का मतलब क्या ये है कि आपको सिक्स डे तक ही संस्कृत ही पढ़नी है? बिल्कुल नहीं है। सिक्स डे के गैप का मतलब है जो भी आपके आगे आने वाले एग्जाम्स हैं उनके लिए आपको प्रिपरेशन पहले से ही करनी है, इन्हीं दिनों में करनी है। तो जैसे कि आपको पता है कि आपका जो एग्जाम है जो कि है एसएसटी का, जिसके लिए आपको सिर्फ वन डे का गैप मिला है, उस एग्जाम के लिए आपको पहले से ही जब आपको सिक्स डे का गैप मिला है उसी डे में आकर पढ़ना स्टार्ट कर देना है। सबसे पहले तो आप जब फोर्थ ऑफ मार्च को एग्जाम देकर आओगे, वो वाला दिन का जो इवनिंग है तब से आपको टू डेज तक रेगुलर आपको टू या थ्री डेज तक एसएसटी पढ़नी है। उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पर आपकी हिंदी में भी कम गैप है तो आप हिंदी पढ़ सकते हो एक दिन, और इसके बाद आपको क्या करना है, फिर संस्कृत पढ़ना स्टार्ट करना है, क्योंकि I guess Sanskrit के लिए आप सिर्फ टू डेज या थ्री डेज भी दोगे तो वो भी इनफ टाइम होगा। ठीक है, इसके बाद अपन बात करते हैं आपके यहाँ पर नेक्स्ट जो आपका पेपर है वो है कंप्यूटर या जिनके IT है उनका पेपर है, जिसके लिए जो गैप दिया हुआ है आपको वो है वन डे का गैप है ओनली, और I think वो एक इनफ गैप है, क्योंकि क्या है आपको पढ़ना क्या है, कंप्यूटर पढ़ना है, ज़्यादा कुछ होता नहीं है। फिर भी क्योंकि अपन पूरा साल टाइम नहीं देते और एक स्कोर बढ़ाने के लिए अच्छी चीज़ है तो आप इस पर ध्यान दे सकते हो। आपको एक प्रॉपर एक दिन का टाइम मिला है जो कि आपके लिए इनफ होगा। इसके बाद अपन नेक्स्ट बात करते हैं सोशल साइंस की, जिसके लिए बच्चे बहुत ही ज़्यादा टेंशन में, क्योंकि जो आपको गैप मिला है वो सिर्फ वन डे का मिला है। तो यही बात है जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि जो आपका गैप आएगा सिक्स डे का, फोर्थ ऑफ मार्च से इलेवन मार्च के बीच में, उसमें आपको सोशल साइंस पे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि सोशल साइंस के लिए आपको डे एक सिर्फ एक दिन का गैप मिला है और सोशल साइंस बहुत ही ज़्यादा वास्ट होती है, बहुत ही सारे सब्जेक्ट्स उसमें ऑलरेडी होते हैं जिनको पढ़ना एक दिन में नामुमकिन है। तो आप पहले से ही उनको रिवाइज करोगे, जैसे कि आपने एक दिन हिस्ट्री कंप्लीट कर दी, एक दिन आपने इकोनॉमिक्स कर दी, एक दिन आपने किसको दे दिया, पॉलिटिक्स को दे दिया, ऐसे आपने तीनों जो चौबीस के सब डिवाइडेड सब्जेक्ट्स हैं उनको दे दोगे वन वन डे का टाइम, ताकि बाद में सिर्फ आपको रिवाइज करने का टाइम मिले। ठीक है, इसके बाद अपन बात करते हैं यहाँ पर हिंदी के पेपर में, जहाँ पर आपको वन डे का गैप मिला है। जैसे कि अपन देख सकते हैं फिफ्टीन को एग्जाम देने के बाद इवनिंग वाला भी दिन है, तो वो उसको भी आप काउंट करो तो भी उसके हिसाब से इनफ टाइम आपको मिला है। इसके बाद अपन बात करते हैं इक्कीस मार्च को, जहां पर आपके क्या है मैथ्स का पेपर है, जहां पर I think to या थ्री डेज का आपको गैप मिला है, जो कि एक बिल्कुल सफिशिएंट टाइम है। इससे ज्यादा गैप में क्या होता है बच्चों, आप लोग प्रोक्रेस्टिनेट करने लग जाते हो, मतलब जो आपका पढ़ाई है उसको टालने लग जाते हो और इतना गैप आपके लिए अच्छा नहीं होता है। तो I think ये जो आपका गैप दिया है उसके अलावा सारा का सारा सफिशिएंट है। अब अपन बात करते हैं कौन कौन सी चीज है जो आप इस गैप के टाइमिंग पे यूज कर कर बिल्कुल आपका जो स्टडी है उसको एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना सकते हो और जो आपका स्कोर है उसको 95 प्लस स्कोर की तरफ लेके जा सकते हो। तो सबसे पहली बात आती है make small slots for other subjects in gap days. मतलब क्या करना है आपको गैप डेज में ना स्मॉल स्मॉल स्लॉट्स बनाने हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स के। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आप अभी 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 अपन बात कर रहे थे कि सिक्स डे का गैप आया है, तो आपने एक डे हिस्ट्री कर दी और आपने क्या करना है, आपको डे को डिवाइड करना है दो स्लॉट्स में। डे एक तो होगा आपका दिन वाला जो टाइम होता है, एक होता है नाइट वाला टाइम जो शाम और पूरा आ जाता है। तो आपको पहले उस सब्जेक्ट को पढ़ना है, फिर उसके पीवाईक्यू या फिर जो भी क्वेश्चन पेपर है वो सॉल्व करने हैं। इस तरह से आपके गैप डेज के हर एक दिन डिवाइड होना चाहिए। पहले आप रिवाइज करोगे, फिर क्वेश्चन सॉल्व करोगे, फिर रिवाइज करोगे, फिर क्वेश्चन सॉल्व करोगे। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट। आपको गैप डेज में कोई भी न्यू सब्जेक्ट या न्यू कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना है, जो आपका पढ़ा हुआ कंसेप्ट है उसी को क्लियर करना है, जाके डाउट्स क्लियर करने हैं, यूट्यूब वीडियो देखिए, जिस भी चीज़ से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए या किसी फ्रेंड को कॉल करके पूछ सकते हो, ये सारी चीज़ कर कर आपको आपका जितने भी डाउट्स हैं उनको क्लियर करना है। इसके बाद अपन नेक्स्ट बात करते हैं नो न्यू स्टडी मटेरियल, जिससे कि मैंने आपको बताया, क्योंकि गैप डे में ऐसा नहीं हो सकता कि आप एकदम से कोई चीज़ पढ़ो, उसको पढ़ के और आप एग्जाम में लिख कर आ जाओ। जो चीज़ पॉसिबल नहीं है उसके लिए टाइम वेस्ट क्यों करना। इसीलिए आपको किसी भी नए मटेरियल, कोई आपका फ्रेंड दे रहा है कि इससे मेरे अच्छे मार्क्स आ गए, इससे मेरा वो हो गया, किसी भी, किसी की भी एडवाइस नहीं लेनी है। खुद का जो पढ़ा हुआ मटीरियल है, जो खुद के नोट्स बने हुए हैं, उन्हीं पे फोकस करना है। सेकंड बात अपन करते हैं learn key points and not whole topic. इसका मतलब क्या है, गैप डेज का मतलब ये तो नहीं है ना कि आप पूरे एक साल का पढ़ा हुआ उन गैप डेज में पढ़ सकते हो।
बिल्कुल नहीं है, ऐसी गलती करनी भी नहीं है। तो आपको क्या करना है, जो भी आपने पढ़ा हुआ है, आपके नोट्स बने हुए होंगे ऑलरेडी। मैं ये लेके चल रही हूँ कि जितने भी बच्चे हैं उन्होंने अपने सेल्फ नोट्स तैयार कर रखे होंगे, तो बस उन सेल्फ नोट्स को ही आपको गैप डेज में पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद अपन बात करते हैं make note for upcoming subject for one to two hours, मतलब कि जो भी आपका अपकमिंग सब्जेक्ट आगे जिसका एग्जाम्स आने वाले हैं उसके लिए आपको क्या करना है, उसके नोट्स को रिवाइज करना है। जैसे अगर आप गैप ले रहे हो, जैसे आपने कुछ पढ़ा उसके बाद आपने गैप लिया, तो आप उन नोट्स को रिवाइज करते रहो। गैप को भी आपको थोड़े दिन के बाद तो गैप में भी आपको क्या करना है, पढ़ाई ही करनी है। ज़्यादा से ज़्यादा इसके अलावा आप एक मेडिटेशन कर सकते हो या फिर कोई म्यूजिक सुन सकते हो जो आपका थोड़ा सा जो टाइम है आपके हेल्थ के ऊपर भी जाए, क्योंकि आप जितना ज़्यादा अगर लॉन्ग आवर्स के लिए पढ़ोगे, ब्रेक नहीं लोगे, तो वो जो आपकी स्टडी होगी वो इफेक्ट, इफेक्टिव नहीं होगी, और इफेक्टिव नहीं होगी तो आपका कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद अपन बात करते हैं revise and solve P Y Q. इसका मतलब क्या है, जो भी आप पेपर, जो भी आपने सब्जेक्ट पढ़ा है जिसको आप रिवाइज कर रहे हो, जैसे कि मैंने बताया कि आपका जो पूरा दिन है, divide your day into two slots, तो जो आप दो स्लोट्स में डिवाइड करने वाले हो, एक होगा डे टाइम का, एक होगा नाइट टाइम का, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, डे टाइम में आपको करना है रिविजन, पूरा का पूरा जितने भी आपके नोट्स बने हुए हैं एग्जाम से पहले वाले, उन सबको रिवाइज करना है। रिवाइज करने के बाद जो आपका नाइट वाला टाइम है उसमें आपको क्या करना है, पी वाई क्यू सॉल्व करने हैं। और जैसे कि बच्चों आपको पता है कि जो डे टाइम है जिसमें आपको पूरा रिवीजन करना है, आपको एक क्विक रिवीजन की जरूरत होगी, तो हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको जितने भी चैप्टर्स हैं उनके सारे मिनी शॉर्ट्स मिल जाएंगे, जो आपको कहीं ना कहीं क्विक रिविजन में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। इसके बाद बात करते हैं, जब आप नाइट टाइम पे आओगे, पी वाई क्यू सॉल्व करोगे, तो क्या पूरा फोन में जाकर अपना टाइम वेस्ट करोगे? बिल्कुल नहीं। आपके टाइम कम से कम वेस्ट हो, उसी के लिए हमने हमारे टेलीग्राम चैनल पे जितने भी पी वाई क्यू है, डीपीपीज है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे वहां पर डाल रखे हैं, तो वो उसको जाकर अभी फॉलो कर लो, क्योंकि वो आपके एग्जाम टाइम पे बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। इसके बाद अपन बात करते हैं कि अपना जितना भी चीजें हैं, जो टिप्स थी आपके लिए, जो आपको एग्जाम गैप में यूज करनी वो सारी हो चुकी है। अब ऐसी क्या चीजें हैं जो आपको यूज नहीं करनी है, जिनको आपको अवॉइड करना है, उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो ऐसी चीजें हैं studying continuously for long hour. जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप लॉन्ग आवर तक पढ़ते हो तो क्या होता है, आप ब्रेक नहीं लेते हो उसके बीच में, और वो जो स्टडी है वो आपको याद भी नहीं रहती, ना ही इफेक्टिव स्टडी होती है। तो आपको क्या करना है, आपको स्टडी करना है फॉर 45 मिनट, then 15 minute का ब्रेक लेना है, या फिर 30 मिनट के लिए स्टडी करना है तो 5 मिनट का ब्रेक लेना है। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि आपका जो, जो भी आपने पढ़ा है उसको आपको रिकॉल करने का एक स्पेसिफिक टाइम मिल जाएगा। इस ब्रेक में क्या करना है, तो ब्रेक में आपको क्या करना है, या तो आप पानी हाइड्रेटेड रहो, क्योंकि सर्दी का टाइम है तो हाइड्रेटेड रहना बहुत जरूरी है। थोड़े गाने सुन लो, एक छोटी सी वॉक करके जल्दी से वापस आ जाओ, तो ये भी आप कर सकते हो। इसके बाद अपन बात करते हैं अवॉइड प्रोक्रेस्टिनेशन, क्योंकि जैसे कि एग्जाम गैप्स मैंने बताया था अगर ज्यादा होते हैं तो अपन प्रोक्रेस्टिनेशन कर लेते हैं। प्रोक्रेस्टिनेशन एक बहुत ही यूजुअल सी हैबिट है, सबको होती है कि आप काम को टालते रहते हो, टालते रहते हो, टालते रहते हो, मगर ये चीज़ आपको एग्जाम डेज पे नहीं करनी है। आपने अभी तक करी थी, कोई बात नहीं, चलता है, पर अब नहीं करनी है। प्रोक्रेस्टिनेशन वाली जो हैबिट है ये आपको बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगी। किसी भी चीज़ को ज़्यादा मत सोचो, ज़्यादा सोचते हो तो प्रोक्रेस्टिनेशन आ ही जाता है कहीं ना कहीं से। बस आपको जैसे थॉट आ रहा है कि ये सब्जेक्ट पढ़ना है, जल्दी से उठ के उसको पढ़ने लग जाओ, वही चीज़ आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेगी। नो अर्ली प्रेपरेशन, तो ये चीज़ भी बिल्कुल ध्यान रखनी है। अगर आप सोच रहे हो कि एग्जाम टाइम पे इतना गैप है तो ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स मैं उसी टाइम पे पढ़ लूंगा। फॉर एग्जाम्पल संस्कृत है, आपने सोचा कि संस्कृत में छः दिन का गैप है तो मैं संस्कृत उसी टाइम पे पढ़ लूंगा। बिल्कुल बच्चों ये गलती नहीं करनी है। एग्जाम गैप में आपको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा प्रेशर और टेंशन होती है, आप कोई न्यू मटेरियल लाके पढ़ोगे वो आपको कभी भी याद नहीं होगा। पहले से ही आपको हर चीज़ की अर्ली प्रेपरेशन रखनी है, नोट्स आपको तैयार रखने हैं, गैप में सिर्फ रिविजन और पीवाईक्यू सोल्यूशन ही करना है, ठीक है। इसी के साथ अपना जो वीडियो है बच्चों वो एंड होता है और I hope this video will help you out in achieving your desirable score. तो बच्चों इसी के साथ हमारा जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है जो आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, इसी के साथ में आपको वहां पर जाके ज्वाइन होना है। वहां पर जितनी भी आपके लिए चीज़ें पड़ी हुई है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है उनको यूज़ करना है। Thank you.